तो आज के वीडियो उन सारे ही स्टूडेंट्स के लिए हैं जिनकी एक्जाम अभी बहुत जाद अनस्दीक है पर इस वीडियो को वीडियो एक अच्छ नहीं चल रही है जादा उससे ज़ंदा ही हिसे चल रहे है FP3 को में कुछ भी नहीं होता है जब हो जैसी 10 बेटिंग करता है जैसी नहीं पता होता हुँता कितनी मेनता कर श्कुम इनकी पर्सनेल लाइफ में क्या कुछ अगर अभी इशूस चल रहे हैं हमको कुछ भी नहीं पता है सिर्फ हमको वह मैच दिखता है वैसी ही सेम सिच्वेशन जहना आपके साथ भी होती है जब आप एक्जाम में वह तीन घंट अपना पेपर लिख रहे हो तो ना तो पेपर करने वाले को सिर्फ आपका वह पेपर दिख रहा है उसको और कुछ भी नहीं पता है कि आपने साल भर कितनी महनत करी है या फिर आपकी पर्सनल लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही है या फिर अगर आपने साल भर उतनी महनत नहीं भी करी अगर तो उसको कुछ भी नही करें तो बिलकुल कर सकते हैं उसकी कुछ टिप्स और ट्रिक्स रहती हैं तो आज हम उसी विबारे में बात करने वाले कि हम बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं कि मिनमम एफर्ट के साथ में बोल सकती हूं ठीक है तो सबसे पहली चीज जो क्या रहती है हम बहुत-बड़ी गलत और वो दिन फिर पता है क्या होता है जब आप एसी लाइग आप अभी प्लाइट करके रख लोगी यह चैप्तर में करना यह कोर्स चार्गन करेंकर रखना है इतना प्रेक्टिकल हुआ कि अगर आज हम उसको करने बैठे था हम उसको दो चार दिन में भी नहीं कर पा रहे के लिए क्वेशन को तीन पाट्स में ढिवाइद करते हैं मुझी यह नहीं ऑसके हैं ये सब के लिए अलग-अलग हो सकते हैं इसको कि आ 영च करके हमने कर तो हम अपने फ्रेंड Goddess लेते हैं यह तो बहुत बड़ी गलती हो जाती है क्योंकि उसको जो हमको नहीं हो सकता है इन टोटल हमको हमारे क्वेशन्स खुद मांक करने हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी सीए इंटर में 23 के जितने भी स्टूडेंट से उनके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही आ रही है कि सिलेबस इस टू लेंदी और इसका सल्यूशन यह है कि अगर आभी हमारे पास इंपोर्टेंट क्वेशन्स की लिस्ट होती है तो वी के रवाइज डैट क्वेशन्स उनली त्री तूफोर तैम्स वेरी ईजी और इसी लिए स्टेडी बड़ी क्लब आपके लिए लेकर आ गए हैं इंपोर्टेंट क्वेशन्स की लिस्ट और साथ ही में उसके आंसर्स वह भी बहुत ही ज्यादा मिनीमम प्राइस पर जो की है इसके लिए आपको उनकी एप्लिकेशन जो है वह डाउनलोड करनी पड़ेगी उसकी लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट्स दोलों जगहा पर दे विए और इसके बाद बेकर आपको कोई डाउट है तो आप सीए प्रतिक ठकर्स है जो की ओनर स्टडी है कि हमको प्रॉपर जो है स्केडीूल बनाना है अपने लिए कि हम.5 देश में क्या करेंगे और वन डे में क्या करेंगे क्योंकि हम क्या करते हैं अधिक्टर की और पूरा प्लाइनिंग में फोस्पोन कर दते हैं उस एक दिन के उपर जिस दिन हमारा कुछ भी नहीं होता लगता हो या फिर वह बहुत जादा नंबर कवरिंग हो हमको दोनों ही चीज़ें करनी हैं उस दिन थकान हो चुकी होती है क्योंकि पेपर का दिन रहता है पेपर देख आते हैं उससे पहले भी बहुत सारा हमने पुरा कोर्स एक बार का रिवाइस किया होता है सुबह सुबह हो जाता है तो उस दिन पॉइंट फाइव डे आपको कौन सा चीज लेनी है जो कि आराम से आपको समझ आ चाती हो आपके उस पर अच्छी कमांड हो तो हम उस चीज को स्ट्रॉंग कर लेंगे ऐसे चैप्टर्स जो कि बहुत जादा बड़े हो बहुत जादा लेंदी हो वह हमको कब लेने होते हैं जो बाद का पूरा दिन मिलता है ना उसमें स्टार्टिंग में वह चैप्टर्स हमको लेने होते हैं अगर आपने थोड़े बहुत भी चैप्टर से उपर नीचे कर लिया और गलत सेक्वेंस में और उनको अरेंज कर लिया तो यहां पर बहुत बड़ी नहीं है लेकिन सब आप सोते हैं उनको सीक्वैंस में लेकिन सआहे होता है मतलब लिखने थो तो आप वेस्ट कर दी हुआ है कि अब महzechण को प्राफोऔर चोड़ नेक्स्ट बात ही कि हमको एक्जाम में कि कसी प्रेकार की कोई कंजूसी नहीं करनी है जो भी है अपने को महां पर पेपर की इतनी बचचत करते हुए नहीं चलना है अपना अगर नया सब पार्ट भी क्वेशन का स्टार्ट हो रहा है तो आप उसको बहुत अच्छा रहेगा अगर एक नेक्स्ट पेज से शुरू कर दें नेक्स्ट बात आती है कि हमको क्या पूरा ब्लेक पेंस अपना पेपर लिखना होता है तो यहां पर पहले तो हम ब्लेक ब्लू रेड सब यूज़ कर ले थे पहले एक्जामस में तो उसकी वज़े से वो पेपर में लेक बाइफरकेशन हो जाता था कि क्या है क्या अंदर का पाता है तो आप कैसे कर सकते हो जो भी क्वेशन में रहती है ना उसके उपर और उसके नीचे दोनों जगह हमको लाइंस छोड़नी है और फिर अपना जो है इस तरह से लिखना है जो भी लोग बहुत जादा खिचड़ी बनाकर अपना पेपर लिखते हैं वह क्रपया करके इस आदत को सुधारी है और जो है अपना पेपर प्रेजेंटेशन बहुत ही क्लियर रखो जितना हो सके काटने की कोशिश कम करो पहले माइंड में सोच लो और फिर लिखो उसको ठीक है जो प्रेक्टिकल सब्जेक्ट रहते हैं उसमें हम वर्किंग नोट बनाना भूल जा पर अब तो लगता ही नहीं उसकी नेसेटी लेकिन एक्जाम में बहुत जरूरी कि अगर आप प्रॉपर फॉर्मेट्स के साथ नहीं कर रहे हो तो हो सकता है कि थोड़े बहुत नंबर आदा एक नंबर वहां पर काट सकते तो हमको उनको वह स्कोप देना ही नहीं है हमको ज आप नहीं कर पार हो ना जैसे जो हैडिंग्स वाली चीज़े वह तो आप हैडिंग्स में लिख दो गया अफकोर्स लेकिन जो परेग्राफ परेग्राफ से उसको पॉइंट्स में ऐसे पाटना रहता है कि बड़े बड़े लाइक साथ आट दस लाइन के बड़े बड़े लाइक लगेगा अगर आपको कोई बोल दे के दस लाइन का परेग्राफ पड़ो तो आपके बिल्कुल कॉंसेंट्रेशन के साथ उसको पड़ पाऊगे उत्ता ध्यान आप उस पर दोगे नहीं दोगे तो वैसे ही जो चेकर रहते हैं जो कि चेक करेंगे आपका पेपर वह बहुत सारे लोग यहां पर कंफियूस हो जाते हैं कि 100 परसेंट साब का मितलब क्या है में स्ट्सेंस आते हैं आपको बहुत सारे उसके बहुत इनलारीं काहिए जैसे अगर कोई मारक घ्रुंस गलत हो है क्वेशन गलत हो गया और अगर आपने नहीं करा तो आपको उसके नंबर कैसे मिलेंगे तो बहुत सारे इसके लिए रहते हैं तो अगर कुछ नहीं भी आता हो नहीं तो एक दो लाइन से रिलेटेड ही लिखके आ जाना पर लिखकर आना और एक सही बात बताऊना मैं तो मै आएट पर नहीं देना चाहंगी उसका यह बहुत सारे प्रिदिट जो है इन पेपर प्रेजेंटेशन टिप्स पर आता है और अगर आपको विश्वास झाल झाल झाल